भीशन गर्मी के बीच आय आंधी तूफान में एक बार फिर बड़े पैमाने पर जानमाल का नुकसान हुआ है इस बार यूपी बिहार और जार्खन में कम से कम 49 लोग मारे गए है भीशन गर्मी के बीच आये आंधी तूफान ने एक बार फिर उत्तरप्रदेश, बिहार और जार्खन में कहर बर पाया है आंधी तूफान की वजह से इस बार कम से कम 49 लोगों की मौत हो गई है मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक आंधी तूफान और आकाशिय विजली गिरने की वजह से बिहार में 17 लोग मारे गए हैं वहीं जार्खन में 13 और यूपी में 9 लोगों की जान गई है इसके अलावा बड़े पैमाने पर लोग जखमी हुए हैं जिन्हें अस्पतालों में भरती करवाया गया है बिहार में सबसे ज्यादा 5 मौते और अंगबाद में हुई इसके अलावा कटिहार, नवादा, मुंगेर और रोहतास में भी जानमाल का नुकसान हुआ है जारखंड में 13 मौतों के अलावा 25 से ज्यादा लोग घायल हुए है उत्तरप्रदेश में सबसे ज्यादा 5 मौते उन्नाओं में हुई जबकि राय बरेली और कानपुर में भी जानमाल का नुकसान हुआ है सोमवार की शाम आय तूफान से बड़ी संख्या में पेड भी गिरे हैं और बिजली की आपूर्ती ठप है मौसम वैज्ञानिकों ने इसे प्री मौनसून बारिश बताया है और आंधी तूफान का अलर्ट जारी किया गया है माई के पहले हफते में भी आंधी तूफान की वज़ा से कम से कम 200 लोग मारे गये थे बियरो रिपोर्ट गो नियूज